दोस्तों, यदि आप एक अकाउंटेंट हैं और टैली में खूब अच्छी तरीके से वर्क कर लेते हैं, इसके अलावा यदि आपको कोई भी इनवॉइस प्रिंटिंग करना हो तो उसकी सेटिंग भी आप खूब अच्छी तरीके से जानते हैं। लेकिन कई बार क्या होता है कि जब हम किसी भी इनवॉइस को प्रिंट कर रहे होते हैं तो उसकी सेटिंग करने के दौरान हम पेपर को लैंडस्केप या फिर पोर्ट्रेट करना भूल जाते हैं, या फिर हमको आता ही नहीं है कि हम किस प्रकार से इसे पोर्ट्रेट या फिर लैंडस्केप करें। तो चलिए, घबराने वाली कोई बात नहीं है, आज हम इसी के बारे में सीखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए हम सबसे पहले हम वाउचर्स में एंट्री करेंगे। तो मैंने यहाँ पर पहले से एंट्री की हुई है, तो उस एंट्री को ओपन करने के लिए हम यहाँ पर डिस्प्ले में जाएंगे और उसके बाद में अकाउंट्स बुक में जाएंगे। यहाँ पर मैं सेल्स रजिस्टर में एक सेल्स वाउचर ओपन कर लेता हूँ। जैसे मैं पिछले लास्ट मंथ का यहाँ पर एक इनवॉइस रिकॉर्ड करके रखा है, तो उसे हम यहाँ पर ओपन करेंगे। अब हम इस इनवॉइस को प्रिंट करना चाहते हैं तो सिंपली हमको यहाँ पर कंट्रोल के साथ में पी प्रेस करना है और उसके बाद में हमको जाना है यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन। तो एरो की के मदद से मैं कॉन्फ़िगरेशन पे जाऊँगा, एंटर प्रेस करेंगे और हमको सिंपली यहाँ पर सबसे नीचे आ जाना है। आप देख सकते हो यहाँ पर प्रिंटर सेटिंग दिया हुआ है, जिसमें से आप प्रिंटर की सेटिंग कर सकते हैं। तो सिंपली हमको यहाँ पर एंटर प्रेस करना है। जो भी आपका प्रिंटर आपके कंप्यूटर से कनेक्ट है वो प्रिंटर यहाँ पर दिया हुआ होगा, तो सिंपली आप उसे यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर ब्रोदर डी सी पी पच्चीस चालीस डी डब्ल्यू सीरीज़ वाला प्रिंटर कनेक्ट किया हुआ है, तो यहाँ पर इसे एंटर करेंगे। तो जैसे ही हम एंटर करेंगे तो यहाँ पर हमको प्रिंटर से संबंधित सेटिंग दिखाई देगी, जिसमें आप पेपर साइज ए फोर लीगल जो भी है लेना चाहते हो ले सकते हैं। ए फोर करेंगे, लैंडस्केप करेंगे तो ये लैंडस्केप में आ जाएगा, मीन्स हॉरिजेंटली आड़ा। इसके अलावा यदि आप पोर्ट्रेट करना चाहते हैं, इनवॉइस को खड़े पेज पर प्रिंट करना चाहते हैं, तो यहाँ पर पोर्ट्रेट सेलेक्ट कर देंगे और उसके बाद में ओके करना है। तो इस प्रकार से यहाँ पर सेटिंग करेंगे। यदि आपका कोई दूसरा प्रिंटर है तो आप यहाँ से कोई दूसरा प्रिंटर भी यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद में हमको नीचे आना है, तो यहाँ पर सेट प्रीव्यू एज डिफ़ॉल्ट, यहाँ पर इसे यदि आप बाय डिफ़ॉल्ट के रूप में सेट करना चाहते हैं तो इसे भी हम यस कर देंगे। इसके अलावा नंबर ऑफ़ कॉपीज़, आप इनवॉइस की नंबर ऑफ़ कॉपीज़ कितनी चाहते हो, यदि एक कॉपी चाहते हैं तो एक कॉपी मिलेगी। इसके अलावा दो चाहते हैं तो दो प्रिंट कर सकते हैं या फिर ज़्यादा भी कर सकते हैं। टाइप ऑफ कॉपी में यहाँ पर जैसे डुप्लीकेट, यदि आप इनवॉइस पर डुप्लीकेट लिखा हुआ चाहते हैं तो डुप्लीकेट मिल जाएगा। जैसा कि आप जानते हो कि इनवॉइस की ओरिजिनल कॉपी परचेजर के पास रहती है और डुप्लीकेट कॉपी सेलर के पास रहती है। इसके अलावा ट्रिप्लिकेट कॉपी भी होती है, जो कि हम ट्रांसपोर्ट के ज़रिए जब माल भेजते हैं तो ट्रिप्लिकेट कॉपी उसको दे दी जाती है। तो इस प्रकार से आप यहाँ पर इसे सेलेक्ट कर सकते हैं। यदि आप सेलेक्ट नहीं करना चाहते तो यहाँ पर नोट एप्लीकेबल भी रख सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर एस्केप करते हुए वापस से बाहर आएंगे और आप यहाँ पर प्रीव्यू देख सकते हैं। तो जो भी आप प्रीव्यू देखेंगे तो आपको यहाँ पर अल्ट के साथ में जेड करेंगे और इस प्रकार से आपको यहाँ पर प्रीव्यू दिखा देगा। तो इसमें आप जो भी सेटिंग करोगे वो यहाँ पर चेंज हो जाएगी। तो इस प्रकार से आप भी इस सेटिंग को करके देखिए। यदि आपको किसी भी प्रकार की कोई भी दिक्कत आती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बगल में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। जल्दी मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।